Hi friends, आज का जो टॉपिक है वो हमने turbine से लिया है। BOILER के टॉपिक को भी हम लेते रहेंगे क्योंकि बीओई का प्रिपरेशन चलता रहेगा हमारा। बीच बीच में turbine के टॉपिक्स पे लाते रहेंगे और कैलकुलेशन लाते रहेंगे ताकि हमारा turbine सेक्शन भी होता रहे क्लियर, और वो चीज़ें लाएंगे जो हमें सही में बहुत ज़रूरी है जानना और बहुत इंपॉर्टेंट, जो हर जगह नहीं मिलता है आपको। तो मैं वो कोशिश करता हूँ कि हम वो चीज़ें आपको दूँ जो आपको हर जगह ईजिली नहीं मिलती हैं। तो आप जुड़े रहिए मेरे साथ, आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो आज जो मैंने लाया हूँ आप लोग के लिए वो ये है कि हाँ, हमारा vaccum जब कम या ज़्यादा होता है, इसमें तो वैसे ड्रॉप के है, लेकिन अगर आपका vaccum इम्प्रूव भी होता है या फिर आपका vaccum drop होता है तो हमारा कितना लॉस या प्रॉफिट होता है वो कैसे कैलकुलेट करें। नॉर्मली हम सुनते हैं या फिर हमारे सीनियर्स बताते हैं, जब जो भी चीज़ें हैं हमारे प्रैक्टिस में ऑपरेशन में कि हाँ vacuum अच्छा चलाओ, मतलब अच्छा रहेगा तो हमारा कॉस्ट सेविंग होगा, steam flow कम लगे कम होगा, लेकिन क्या वो होता है नहीं होता है, कितना होता है, ये हमें कैसे पता होगा। तो ये कैसे कैलकुलेट करना है इसके बारे में हम आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का कैलकुलेशन। और ये बहुत आसान है, आपको बहुत इजीली आप कहीं भी बैठे बैठे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ज़्यादा आपको ऐसा नहीं कि हम बहुत लेंथी कैलकुलेशन है, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। इस चीज़ के लिए आपको कुछ पैरामीटर की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि हाँ हमारा आपका प्रेशर कितना है, आपका जो turbine का इनलेट प्रेशर कितना है, इनलेट टेम्परेचर कितना है, vaccum कितना है, डिटोरिएट कितना हुआ है और कितना रनिंग मेगावाट है। बेटर हो कि आप एवरेज ले लें, एक घंटे का एवरेज ले लें या फिर पर डे एक दिन का एवरेज ले लें, बट आप मोमेंटली भी निकाल सकते हैं। ठीक है, ये सब हम जो प्रेशर चाहिए हमको वो एब्सोल्यूट में चाहिए। तो अगर आपके पास vaccum गेज प्रेशर में है तो उसको एब्सोल्यूट में कन्वर्ट कर लीजिए, क्योंकि एब्सोल्यूट प्रेशर पे ही आप steam टेबल के थ्रू उसकी इंथैल्पी निकाल सकते हैं। तो हमें इंथैल्पी चाहिए, तो हमारा इनलेट steam की इंथैल्पी कितनी हुई और एग्जॉस्ट steam की इंथैल्पी कितनी हुई, वो हम दोनों को हम हमें वो चाहिए। तो इनलेट steam की तो हमें मिल जाता है इजीली, एब्सोल्यूट प्रेशर में मिल जाता है, लेकिन अगर हमारे पास condenser vaccum निगेटिव में दिखाता है तो उसको एब्सोल्यूट प्रेशर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। वेरी ईजी है, जो हमारा atmospheric pressure minus gauge pressure is equal to absolute pressure आप कैलकुलेट कर सकते हैं। रनिंग मेगावाट कितना है आपके यहाँ, हर plant का अलग अलग होता है। तो ये जो रनिंग मेगावाट एक स्टैंडर्ड लेके चला हूँ मैं 55 मेगावाट, उस पर कैलकुलेशन करते हैं। सेम प्रोसीजर है, बस आपके पैरामीटर्स चेंज हो जाएंगे। हाँ, इस कैलकुलेशन के लिए एक चीज़ की और ज़रूरत पड़ेगी, वो है steam टेबल। अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो फिर मोबाइल तो है ही, उसमें आप steam टेबल डाउनलोड करिए और इंथैल्पी निकालिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 105 के जी और five forty degree centigrade temperature पर इंथैल्पी निकालेंगे, जो 3472.7 किलो जूल पर के जी में आया है। मैं एक सारा अपना कैलकुलेशन किलो जूल में करने वाला हूँ। आपके यहाँ अगर किलो कैलोरी में आता है तो आप किलो कैलोरी में कैलकुलेशन करिएगा। तो आगे भी ध्यान रखिएगा कि अगर आपने ये चीज़ किलो कैलोरी में लिया है तो ये सारा आपका आगे का कैलकुलेशन किलो कैलोरी में होगा। ये किलो जूल में है तो ऐसा नहीं कि हाँ यहाँ किलो जूल ले लिया और आगे किलो कैलोरी, तो ऐसा नहीं है, आपको पता है, लेकिन फिर भी मैं इस चीज़ को आ, बस आपको याद दिलाने के लिए कर रहा हूँ। तो ये हमारा इतनी kilo joule per K G of enthalpy आई इसकी turbine inlet steam की। और condenser vaccum की इंथैल्पी कितनी हुई, अगर पॉइंट नाइन पे एब्सोल्यूट प्रेशर पे निकालेंगे तो वो आती है two five eight seven point five one. कम ज़्यादा हो सकता है, ऐसा नहीं है कि हाँ ये आप आपके steam टेबल में थोड़ा सा वेरी हो सकता है, एक यूनिट कम ज़्यादा हो सकता है, एक डेढ़ यूनिट, तो वो वेरी होता है steam टेबल के हिसाब से। और डिटोरिएटेड वैक्यूम जो है उस पर कितना आया, उस पर मैंने जब निकाला इंथैल्पी तो वो आया two six two two six two six point two five kilo joule per K G, ठीक है। हाँ, जनरेटर एफिशिएंसी मैंने ली है पॉइंट नाइन एट, वो पॉइंट नाइन फाइव से लेकर पॉइंट नाइन नाइन तक कुछ जो आपके पैरामीटर्स होते हैं आप point nine eight, point nine six, nine five ले सकते हैं। ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि जो हमारा डिटोरिएटेड कंडीशन और नॉर्मल कंडीशन दोनों में सही यही एफिशिएंसी लेने वाला हूँ मैं, तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसीजर कैसे करना है। जैसा कि पता है generator efficiency is equal to generator output by generator input into hundred. अगर हम एफिशिएंसी की जगह रेशियो लेते हैं तो सीधे सीधे कहाँ जनरेटर जो दोनों का रेशियो है आउटपुट बाई इनपुट हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे उस कंडीशन में। तो जनरेटर आउटपुट जैसा मैंने बताया था कि हाँ अगर किलो जूल में है तो three six double zero into megawatt load है, अगर किलो कैलोरी में लिया है तो आपको यहाँ पर एट सिक्सटी इंटू मेगावाट, ठीक है। तो जैसा भी आपके पास है वो करना है आपको। तो यहाँ किलो जूल में है इसलिए मैंने ये लिया है। और दूसरा है कि हाँ जनरेटर इनपुट, तो वो क्या है, mechanical power delivered by turbine to the generator, वो टीपी लिया है। ये तभी पॉसिबल है जब हमारा जनरेटर और turbine शाफ्ट एक में कपल्ड है, मतलब कपलिंग किए हुए हैं, डायरेक्ट कपल्ड है। अगर गियर के थ्रू है तो ऐसा नहीं होता है, गियर के थ्रू में चेंज हो जाएगा। तो डायरेक्ट कपल्ड है तभी ये पॉसिबल है। तो डायरेक्ट कपल के साथ हम कैलकुलेशन आगे बढ़ा रहे हैं। अगर आपके यहाँ है नहीं है तो आप मुझे बोल सकते हैं, आप उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसको हम मानते हैं कि हाँ ये क्या है, generator mechanical power output by the, obvious बात है कि हाँ turbine को जितना मैंने मैकेनिकल पावर दिया वो मैकेनिकल पावर उसने जनरेटर को ट्रांस ट्रांसमिट किया और उसी मैकेनिकल पावर से हमारा जनरेटर ने पावर जनरेट किया। तो जो turbine का पर जो turbine का मैकेनिकल पावर है वो कहाँ से डिलीवर्ड हुआ, जितना हमने net thermal heat thermal energy turbine shaft को दिया उतना वो मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट हुआ, क्योंकि थर्मल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है turbine में। ये थर्मल power plant की बात कर रहा हूँ, हर अलग अलग प्लांट्स के अलग, हाइड्रो plant का अलग कहानी है। तो ये थर्मल power plant की हो रही है, तो थर्मल एनर्जी यूज़ करते हैं जो कि हमारे मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। तो net thermal energy transfer to the steam turbine.
T P is equal to भी कैसे निकालेंगे, जो हमारा मास फ्लो ऑफ स्टीम है इनटू टरबाइन इनलेट इंथैल्पी और टरबाइन एग्जॉस्ट इंथैल्पी जो कंडेंसर में जा रहा है। ये भी यहाँ पे एजम्पशन है क्योंकि कैलकुलेशन लेंदी ना हो इसलिए ये किया गया है। अगर आपको आपका पास एक्सट्रैक्शन है तो आप इस बात है कि आप उसको हीट बैलेंस हीट, हीट और मास बैलेंस के थ्रू नेट टरबाइन में हीट कितना दिया आप वहाँ से एक्सट्रैक्शन का हीट मास फ्लो के साथ निकाल सकते हैं। हर जगह दिया होता है कि हाँ एक्सट्रैक्शन का मास फ्लो रेट दिया रहता है और टेम्परेचर पैरामीटर दिए रहते हैं, तो उनकी इंथैल्पी के थ्रू कितना एक्सट्रैक्शन हीट एक्सट्रैक्ट हुआ वो भी आप निकाल सकते हैं। तो वहाँ से आप उस कंडीशन में आपका जो नेट हीट ट्रांसफर टू टरबाइन है वो कम हो जाएगा क्योंकि एक्सट्रैक्शन में हीट निकलता है। तो हमने उसको नहीं दिया है, तो हमारा inlet enthalpy minus turbine exhaust enthalpy into mass flow rate. यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देना है कि मास फ्लो रेट जो ये है वो हमें जो हमारे डीसीएस पे दिखा रहा है वो वाला नहीं है, हमें ये निकालना है। ऐसा नहीं कि आपने डेढ़ सौ टन आपका टरबाइन में जा रहा है, दो सौ टन तीन सौ टन जा रहा है जा रहा है तो हम उसको लेंगे, हमें मास फ्लो निकालना है दोनों कंडीशन में। तो हमारा जो कैलकुलेशन चल रहा है हम मान के चल रहे हैं कि हाँ एक एम वन मास फ्लो या फिर एम मास फ्लो स्टीम जा रहा है point minus point nine vacuum पे और M two minus mass flow जा रहा है माइनस पॉइंट सेवन वैक्यूम पे। तो जैसा बताया था आगे कि generator output three six double zero into fifty five megawatt है, ये जो हमने पावर जनरेशन लिया था, आपके यहाँ जो पावर जनरेशन चल रहा होगा उसको लीजिएगा। Generator input at normal vacuum point zero point nine पे, सॉरी जीरो पॉइंट नाइन पे, तो ये कितना आता है, ये जो इंथैल्पी ये थी इनलेट इंथैल्पी और ये exhaust enthalpy, exhaust enthalpy point minus point nine पे जो थी two five eight seven point five one थी। और हमने एम वन मास फ्लो माना है कि हमारा जब माइनस पॉइंट नाइन वैक्यूम चल रहा है तो हमारा मास फ्लो है वो एम वन है। तो एम वन मास फ्लो के साथ enthalpy difference eight eight five point one nine. Same वही डिटोरिएटेड वैक्यूम कंडीशन में क्या करेंगे हम, inlet enthalpy minus outlet enthalpy जब हमारा कंडेंसर में है, जब पॉइंट माइनस पॉइंट सेवन पे कितनी इंथैल्पी आई थी two six two six point two five, तो उस पर क्या हो जाएगा M two into eight forty six point four five, ठीक है। और उसके बाद हमारा क्या है generator efficiency point nine eight is equal to three six double zero into fifty five divided by M one. जैसा बताया था हमने कि हाँ एम वन मतलब turbine output sorry generator output by generator input. तो ये कंडीशन है माइनस पॉइंट नाइन कंडीशन पे है, ठीक है, ये वाला जो कैलकुलेशन है, और ये वाला कैलकुलेशन है माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन पे है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये वाला माइनस पॉइंट नाइन पे है, हमें एम वन निकालना है तो एम वन में क्या आया था enthalpy difference eight eight five point one nine, तो उस कंडीशन में एम वन आ रहा है two two eight point two four, और यहाँ पर जब हमने एम टू माना है और इंथैल्पी ये वाली ये, ये वाली इंथैल्पी ली है तो उसमें क्या आ रहा है M two two thirty eight point six nine, यानी कि हमारा मास फ्लो क्या है उस कंडीशन में बढ़ गया। हमने जो वैक्यूम डिटेरिएट कंडीशन में, डिटेरिएट कंडीशन में निकाला मास फ्लो, वो मास फ्लो पहले वाले मास फ्लो से ज़्यादा है, आपको इजीली दिख रहा है। यहाँ पे पहले two two eight point two four था, अब यहाँ two three eight point six nine हो गया है। तो ऑब्वियसली हमारा स्टीम मास फ्लो बढ़ गया है। वो कितना बढ़ा है उन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे इजीली। तो डेप्रिसिएटिंग डेप्रिसिएट वैक्यूम में हमारा two thirty eight minus point six nine minus two two eight point two four, यानी कि नेट जो हमारा मास फ्लो बढ़ा है वो टेन पॉइंट फोर फाइव बढ़ा है टन पर आवर। मतलब कि पॉइंट नाइन वैक्यूम से पॉइंट सेवन वैक्यूम आने पे हमारा जो steam फ्लो है वो ten point four five ton per hour steam flow बढ़ गया है। ठीक है, तो आप किसी भी चीज़ पे, ये ऐसा नहीं है कि हाँ आपने ये सब सब कुछ प्रॉपर कैलकुलेशन के थ्रू है तो आप इसको डिवाइड मत कर दीजिएगा कि हाँ पॉइंट टू डबल ज़ीरो पे इतना हुआ है तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन पे नहीं, आपको कैलकुलेशन सबके लिए करना पड़ेगा। तो ये एवरेज वैल्यू नहीं होती है, ये कैलकुलेशन आती है, कैलकुलेशन के थ्रू आती है, तो आप इसको एवरेज नहीं कर सकते हैं। हाँ, और दूसरा है कि अगर आपका स्पेसिफिक स्टीम कंजप्शन 3.9 है, 4 है, 4.1 है, जो भी आप हैं, मैंने 3.9 लेके किया है, तो उस कंडीशन पर अगर हम पावर निकालते हैं तो हमारा 2.68 मेगावाट पर आवर लॉस हो रहा है। हमारा point two double zero vacuum पे 2.7 मेगावाट का लॉस हो रहा है। अगर हम चार रुपये भी कॉस्ट लेके चलते हैं तो हमारा ग्यारह हज़ार के आसपास लॉस पर आवर का हो रहा है। तो आप अगर आप आपको इजीली सॉल्व है, इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर नहीं कैलकुलेट कर पा रहे हैं तो आप ज़रूर मैसेज करिए, उसका कैलकुलेशन भी हम रखेंगे कैसे पावर कॉस्ट निकालते हैं। बट कुछ करना नहीं है आपको, हर जगह आप बहुत ईजी है। तो आप एनालिसिस कर सकते हैं कि हाँ कितना हमारा लॉस होगा हमारे प्लांट का। जब हमारा पर आवर में चार रुपये कॉस्ट पे अगर हम लेते हैं तो ग्यारह हज़ार हो रहा है, तो दिन का चौबीस घंटे, महीने का तीस दिन या तीन सौ पैंसठ दिन, साल का कितना आएगा? तो ऑब्वियस बात है कि बहुत ही ह्यूज अमाउंट हो जाएगा, जो कि कोई भी कंपनी, कोई भी प्लांट नहीं चाहेगा कि वैसा हो। तो ऑब्वियस बात है कि हमें वैक्यूम लेके चलना है, कितना लेके चलना है, हाँ एक मिनिमम वैक्यूम कितना लेके चलना है, क्यों लेके चलना है, इसके बारे में हम कंडेंसर के बारे में जब हम पढ़ेंगे, क्योंकि कंडेंसर का न्यूमेरिकल बहुत आता है, कंडेंसर का न्यूमेरिकल्स बहुत सारे बहुत बार आए हैं बी में, और मैंने जहाँ तक मुझे याद है गुजरात बी में काफ़ी न्यूमेरिकल्स आए हैं कंडेंसर के, कई बार आए हैं। तो जब उसके बारे में पढ़ेंगे हम तो वहाँ पर जानेंगे कि हमें कितना वैक्यूम रखना चाहिए कंडेंसर में, कितना नहीं रखना चाहिए, मिनिमम कितना होना चाहिए, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी हमें ये कैसे, कितना कॉस्ट आया वो चीज़ हमने देखा, और हमारा वैक्यूम डिटोरिएट होने पे ऑब्वियस बात है कि हाँ वैक्यूम सही रखना है जितना हो सके पॉसिबल। ठीक है, चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, और मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको और भी इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेंगी। मेरा ये आ, कोशिश रहती है कि हाँ वो चीज़ें लेके आऊँ जो रियल लाइफ में आपको बहुत ज़रूरी है और आप मतलब उसकी ज़रूरत आपको हो, और आप power plant के बारे में अगर आप काम कर रहे हैं तो उसके बारे में आपको पता हो। तो नॉर्मल चीज़ ऐसा नहीं है कि हाँ काफ़ी चीज़ें हमें पता होती हैं कि ये ऐसे काम करता है, वो ऐसे काम करता है, बट कैसे करता है ये नहीं पता होता है। काम करता है ये पता है, बट कैसे करता है हमें वो पता करना है। तो अगर आप रियल में आप power plant engineer हैं या मैनेजर हैं और आप मतलब इंटरेस्ट आपके अंदर है कि हाँ ये सब चीज़ें कैसे होती हैं, तो आप जुड़े रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए मिलते हैं, बाय बाय, thank you.